देखिए इस वक्त हम गया जिले के पत्थरा, हेरहन और केवल्डी गौउं के पास मौचूद हैं। यहाँ गौउं इमामगज परखंट छेतर के अंतरगत आता है लेकिन चारों और से जारखंट से घिरा हुआ है। जारखंट के अलावे चारों और से तीनों जो गौउं है नदियों से भी घिरा हुआ है जिस कारण यहाँ के लोगों को काफी शमस्या होती है। लेकिन तीनों के लोग यहां पर दिख सकते हैं अभी मेटिंग करने के पार कि लूगों के लोगों ने निरने लिया है कि इस सुच्चोड पिछकार करें यां के लोग हैं लोगों से बात भी करेंगे वोटवец-कार करने का पीछे पार और क्यों वोट पहिश्कार करेंगे इस बार जी अवे तक आजादी के लगभग 75 वर्ष बित जाने के बाद भी यह तीनों गाउं विकास से जो अधूरा है हेरंज पथरा और केवल्डी यहां जब इलेक्षन आता है बिधान सवा यह लोक सवा तब यहां के लोगों को इस्त लोगों को यहां होस्पीटल जाने के लिए विवस हो जाते हैं जबकि यहां पर गर्वती महिला को इलाज के अभाव में यहां दम तोड़ देती है कुछ वैसे बुजूर्ग लोग प्रतेक वर्ष यह नदी के कारण यहां पर 10-20 लोग को मिर्टू हो जाती है इलाज के अ दम आगमन का कोई साधन नहीं है है और याँ कोई भी पता दिकारी या नेता मंत्री यहां कोई सूधने लेते हैं और अभी तक लिए हैं जालों में आकर के वोट देते हैं लेकिन पांग साल तक इन लोगों को चुछ नहीं होती हैं हम लोगों को मांग है कि यहां रोड और पूल हो तभी हम लोग भोट देंगे हमारा नाम कृष्णा याद और भी लोग है इन से बात करेंगे बूट देते हैं कि नहीं आप लोग बूट तो जाकर के 12-14 किलो मीटर परता है यहां से वहां जाकर दे देते हैं कितनी अवादी है यहां पर लगभग पांच हजार देसाजार आवादी है तीनों मिला करके देसाजार यहां नहीं है पहले था आज के करीब 20 साल पहले था लेकिन 20 साल से इधर आप बूट उत नहीं रहता है आप लोग जो है आज मिटिंग कर रहे हैं कि इस बार जो करीब करीब कोन ऐसा साल है कि जब बरसात आता है तो गरववती महिला लोग के परिसानी मने मरिये जाना है इलाज के बीना लोग पहुंचिये ने पाता है हॉस्पीटल कई से जाएगा का कि इमांड की ऐसर ले है कि सबसे पहले पूल बनावे नागेशवर या दाओ चलिसे और भी लोग है यहाँ का सबसे यह जहा São अन्या था, है यहांसर कि लिए जो भी संघर्च करना पड़े, यहांसर करने के लिए यहां पे त्यार हैं, यहां का समस्या इतना गंबीर है, जिसको, मुने आज 75 साल अजादी के हो गया, लेकिन Аज भी हम लोग गुलाम हैं, इसके कोई दोमत नहीं है, आज गर्बती महिला क की समस्या हो या फिन जो बिमार अगर अचानक बिमार पड़ता है उसकी समस्या हो यह गोले तरफ से नदी है यहां पर उस नदी बरसात के समय में तो इतना बड़ा समस्या है कि जदी नदी आयल है तो वह आदमी बिल्कुल मने मर जाता है मर सकता है इसके लिए कोई आवाज सब्सक्राइब कोई सरकार कोई नेता इसका वाज भी ने उठाए कितना हो यहां से 26 किलमेटर ही मांगज पढ़ता है जो यहां से दूरी 30 किलमेटर है जारखन बोडर भगल में है और यहां पर जैसे क्या गोलते हैं बिहार का सीमाना पढ़ता है यह ज्यादा नजदिक होगा आप लोगों से नजदिक यहां भी नजदिक नहीं है आपका यहां करेंगे जी मुख जी बताएं के गोंक लोगों क्या हुआशILY वसंंत देंगे कि सबसे पहले आपको धन्यवाद कि यहां फिजान फिस्फिष समेशान सं अ हर मुख समस्या मैं कि पूल है मोरहर नदी पर अगर पूल बन जाए तो यहां का 90 परसंट समस्या को दूर किया जा सकता है यहां हम लोग चुनाव जब जीते हैं तीन वर्स करिवन हो गया है तीन वर्स में बरावर हमें समस्या ही समस्या देख रहे हैं पहले भी आवा गवन रहता था आज अगर ए दुकान भी यहां नहीं है यहां कोई डॉक्टर भी अच्छा नहीं है एक जिनको हम लोग जोला चाप डॉक्टर लोग कहते हैं हम लोग तो नहीं को भागवान मानते हैं और वही डॉक्टर से हम लोग यहां के सब जिन्दा हैं कितने महिलाएं एक नहीं आप मुखिया जी यानि इसको सिधा सिधी बेच देना चाहिए था जो पेपर में भी आया था उनका स्टेट्मेंट पेपर भी आया था वैसे भी कुछ लोग इसको सिरी लंका का नाम से जानने लगे हैं सिरी लंका कहा जाता है शिरी लंका इसलिए लोग कहते हैं कि चारों तरप से जारक्राइव रहा हैं टाविवा सबसे लोग हैं है मेरे पुर नहीं मेरे कि इसमेश हैं जम्हाइए को बक्ति कि other cities टो पूल की करए कि मेरा निविदया है तो लुप मेरे से आकि इसका है आपसे रहे गा सारे जनता के तरब जयाए की पर मुख्तियाइव फासी यह ज् सब्सक्राइण है से दिखाने का काम करेंगे रोड पूल के अलावे यहां पीडियस का दुकान अजादी की इतना बरस बीट गए बीच में एक दुकान दिया गया था लेसके दुकान को सीप्ट केया दिया में थाम ये हाँ कोई दुकान वीटाण में यहां कोई पी डियस का नहीं आ empieza के दिनों में वार rasaat के दीन में एक दिखाया गया उहां का वीडियो वो जो सामने का गांव है ने का та ठीक है उस गौवाों में आज तक कोई भी सरकारी विद्यालय नहीं है हचे वहाँ के बच्चछे आज भी सिच्छा से बंचिते हैं वहाँ के बच्चों को दिखाया गया वहां से केवर्डी लुग जा रहे थे केवल्डी विध्यालय वहां जाने में नदी पढ़ती है हे रहिंशे, पत्रा आने में नदी पढ़ती है जो आपके सामने हैं तो बर्साध के दून yönों में वहां के बचचे कैसे आते हैं यह बैशरम सरकार, यह बैशरम यहां के सांसाथ बैशरम यह बिधायक को सरंव लगना चाहिए वो फोटो देखकर हमारे गया के DM ने उस खबर क को देखा और गया के सिच्छा पदिकारी को बेढ़ा गया यहां तक वो जूता चपल खोल के नदी पार हुए और बोले कि कल से भी द्याले हेरंज में चलेगा लगबक दो माँ बीत गया हाई तक वह सिमेट कर गया कि पेपर में रहा गया फाइल में रहा गया कि डीम के फाइ जा रहा है सारा समस्यां के समधान नहीं होता है तब तक यहां के लोग वोट नहीं करेंगे तो अभी हमारी मवजुद्गी इमामगज परखंट छेत्र के पत्थरागों में है और यहां के लोगों निर्णय लिया है कि इस बार के उप्चुनों में यहां के लोग वोट वह